ओम शांती, आज आप सभी भाई बेहनों को प्रभु प्रसाद चानल में स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है आज महाशिवरात्री है महाशिवरात्री फालगुन मास्क में कृष्ण पक्ष की चतुर दशी के दिन यत्योहार मनाया जाता है भक्ती मारग में महाशिवरात्री का महत्तव इसलिए है कि शिव और शक्ती की मिलन की आत है महाशिवरात्री के दिन भक्त बहुत श्रद्दा से, भक्ती से, प्यार से शिव भोलानात का आराधना करते, उजा और उपासना करते है विशेश करके उस दिन शिव के मंदिर में जाते हैं और शिव का पूजा और दर्शन करके आते हैं शिव पूजा में दूद, सब प्रकार के फूल, पिलपर, गतूरा, अधी फूलों से करते हैं और शिव लिंग के सामने नंदी होता है नंदी के सिंग पर हात रखकर शिव का दर्शन करना यस रेश्ट मानते हैं शिव रात्री के दिन उपवास रखते हैं और जागरन करते हैं और पंचाक्षरी मंत्र, शेडक्षरी मंत्र का जाप करते हैं इसका आध्यात्मिक अर्थ है, महा शिवरात्री को शिव जयन्ती भी कहा जाता है, क्यूंकि शिव जयन्ती माना शिव का आवत्तरण, कहा जाता है ज्यान सूरिय प्रगत, अज्यान अंधेर बिनाश, कलियुक के अंत और सतियुक के आदी के कल्यान करी पूर्षोतम संगम युग में शिव परमात्मा परकाय प्रवेश करते हैं, परकाय माना दूसरे की काया, क्यूंकि शिव परमात्मा को अपना शरीर नहीं है, यानि शिव परमात्मा मा के गर्ब से जनम नहीं लेते हैं, वे अजन्मा, अकाया, अभोक्ता, आयोनिजा और अव्यत होने के कारण परकाय प्रविश करते हैं यानि दादा लेकराज जो हीरों के जवहारी थे, डाइमंड मर्चंट थे, विश्नु भक्त थे, वारा गुरु किये हुए थे उनके अनुभवी वृद्ध तन में परमातमा शिव प्रवेश करके उनका नाम प्रजा पिता ब्रम्हा रखते हैं उनके द्वारा ये आध्यात्मिक रुहानी ज्यान देते हैं इसलिए शिव जयन्ती कहा जाता है परमातमा शिव निराकार होने के कारण उनकी पूड़ा शिव लिंग के रूप में होती है शिव लिंग पर तीन विबूती के लकीर और बीच में कुमकुम का बिंदी लगाते हैं क्योंकि शिव परमातमा त्रिमूर्तियों के रचईता है ब्रह्मा विष्णु और शंकर के रचईता होने के कारण अंग्रेजी में शिव परमातमा को गौड कहते हैं गौड माना जी, ओ, दी, जी माना जनरेटर, ओ माना ओपरेटर, डी माना इस्टरक्टर, स्टापना, पालना और विनाश का कारिय कराने के कारण शिव को त्रिमूर्ति शिव केते हैं कहा जाता है ब्रह्म देवायनमह, विष्णु देवायनमह, शंकर देवायनमह और शिव परमातमायनमह माना त्रिमूर्तिया देवताय है, शिव परमातमा है, यानि शिव अलग है, शंकर अलग है, शिव परमातमा तीनों कालों को जानने वाला, तीनों लोखों के नात होने के कारण शिव परमातमा को त्रिपूरारी भी कहते है आत्माओं को ज्यान का तीसरा नेत्र देने कारण त्री नेत्री कहते हैं सब प्रकार के फूल शिव को अरपन करते हैं क्यूंकि परमात्मा शिव विश्व की सर्व आत्माओं और सर्व धर्म पिताओं के भी परम पिता है यह इसका प्रतीक है ततुरा भी चड़ाते है क्योंकि विकारो रूपी कांटों के समान अवगुणों को मिठाने वाला है इसलिए शिव को बबुल नात भी कहते है शिव लिंग पर दूद इसलिए चड़ाते है कि परमात्मा शिव ज्यान रूपी अम्रुत पिलाने वाला है शिवरात्री के दिन पंचाक्षरी मंत्र या शड़क्षरी मंत्र का जाप करते है पंचाक्षरी मंत्र माना नम शिवाय और शड़क्षरी मंत्र माना ओम नम शिवाय इसके अर्थ स्वरूप में स्थित होने से यानि आत्म स्वरूप में स्थित होने से परमात्मा की स्मृति करने से हमारे अनेक जन्मों के पाक नाश होते है शिवरात्री के दिन भक्ती मारग में भक्त उपवास रखते हैं, उपवास में दूद और फल का सेवन करते हैं, ज्यान मारग में उपवास का बावार्त है, जैसे भूमी धर्ती के समीप चंद्र है, इसलिए जिसको उपक्रह कहते हैं, ऐसे उपर माना समीप रहना, हम आत्माये शिव परमात्मा की याद में अपने मन को समीप रखना ही उपवास है, और शुद्ध सात्विक आहार का सेवन करना ही उपवास है, जागरन का बावार्त सिर्फ नींद न करना नहीं है, मनुशात्माये रात को ही विकारी बनते हैं, इसलिए निर्विकारी बनने का दिन य जागरन है, यानि अपने अच्चे गुणों को पाँच विकारो रुपी चोर लूट न ले, इसकी जागरती मिला हुआ दिन माना पवित्र जीवन बिताने का इन है, यानि पाँच विकार, अर्थार्थ, काम, क्रोध, लोब, मोह और अहंकार से जागरत रहना ही सच्चा जागरन है, कहा जाता है सूर्य कोटी समप्रभा, ज्यान सूर्य परमात्मा का जब आवतरन होता है, तो मनुश आत्मावों का अज्यान मिट जाता है, इसलिए कहते हैं, Knowledge is Light, Knowledge is Might, Knowledge is Source of Income, यानि ज्यान से जीवन में प्रकाश, प्रगती और प्राप्ती होती है, परमात्मा का नाम सदा शिव है, क्यूंकि परमात्मा सदा कल्यानकारी, मंगलकारी, शुबकारी है, परमात्मा शिव सर्व गुणों के सागर, सर्व शेक्तियों के सागर, सर्व ग्नाता, स्रिस्टी रूपी कल्प व्रिक्ष का बीज रूप सर्व माननी है, तो आईए, अपने आपको जानने, परम्पिता परमात्मा शिव का सच्चा परिचय जानने, अपना जन्मसिद अधिकार, पवित्रता, सुख, शांती का अविनाशी वर्षा पाने, परमात्मा शिव के 85th सच्ची सच्ची महा शिवरात्री यानी 85th शिव जयनती मनना ने, अपने समीप के ब्रह्मा कुमारी सेवा केंद्र पर संपरक करें, और ब्रह्मा कुमारी वेबसाइट में विजिट करें, अच्छा, हमारे सभी आत्मिक रुहानी भाई बहनों को महा शिवरात्री और शिव जयनती की शुब कामनाएं बदाई हो, बदाई हो, बदाई हो, ओम शांती